नमस्कार, स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं अभिसार और मेरे साथ हैं प्रज्ञा और Urmilesh. और आज जो तीन मुद्दे हम आपके सामने लेकर आए दोस्तों, कौन कौन से मुद्दे हैं? मुद्दा नंबर एक, Rahul Gandhi का पनौती वाला बयान जिसपे चुनाव आयोग ने उन्हें नोटिस जारी कर दिया है, मगर मजाल है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के जहरीले बयानों पर चुनाव आयोग अपने कुंभकर्णी नींद से जागे। मुद्दा नंबर दो, World Cup Final में भारत की हार, मगर भाजपा उस पर भी राजनीति कर रही है। KapliDev को नहीं बुलाया इन्होंने। मुद्दा नंबर तीन, बलात्कारी Ram Rahim को parole मिल गया है इस बार 21 दिन का। और यह बताया जा सकता है कि पिछले जब से उसे सजा मिली है तब से कम से कम आठ बार भाजपा ने parole दिया इस व्यक्ति को। यह महिला सम्मान है। मगर हम शुरुआत करना चाहेंगे पनौती विवाद से। यह ना भूलें, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने यह तक कह दिया था कि कमल का बटन ऐसे दबाओ कि Congress को फांसी लग जाए। एक भड़काऊ बयान। मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों, किरोड़ी लाल मीना और गौरव भाटिया, इनके ट्वीट्स देखिए आपके स्क्रीन्स पर। यहां देखिए किस तरह से एक व्यक्ति कन्हैया लाल को मार रहा है, उसका कार्टून है। और यहां पर देखिए एक और, जहां एक सिलाई मशीन को दिखाया गया है, खून से सनी हुई सिलाई मशीन। क्या कन्हैया लाल के खिलाफ किसी ने रैली निकाली थी? क्या उन दो आतंकवादियों का समर्थन Congress ने किया था या मुस्लिम समुदाय ने उनका समर्थन किया था? नहीं किया था ना। तो फिर भाजपा इस मुद्दे के जरिए क्यों भड़का रही है और चुनाव आयोग खामोश है? उन्होंने Rahul Gandhi को उल्टा नोटिस जारी कर दिया है। प्रधानमंत्री के तमाम बयानात पर ये लोग खामोश हैं। तो क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे Urmilesh से।
देखिए, देश का निर्वाचन आयोग एक न्यूट्रल एम्पायर की जो भूमिका है वो बिल्कुल खो चुका है। आश्चर्यजनक यह है कि 10 साल में मैं जब काउंट करता हूं, जब मैं गिनता हूं, तो मुझे याद नहीं कि भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं के खिलाफ कभी भी इस तरह की कोई कार्रवाई वो करता है। लेकिन अपोजिशन में जब कभी कोई किसी ने थोड़ी बहुत भी बात कह दी, मैं किसी की इस तरह की विवादास्पद बात को अप्रूव नहीं करता, लेकिन सिर्फ विपक्ष के खिलाफ नोटिस डालना मुझे लगता है निर्वाचन आयोग के लिए अशोभनीय है।
प्रज्ञा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, इसमें तो ये साफ नजर आता है कि EelectionCommission ऑपोजिशन के खिलाफ एक्शन लेने में बहुत तत्पर है। ये बात सही है कि Rahul Gandhi को ज़रूरी नहीं है, किसी भी दूसरी पार्टी के नेता के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो अपने स्तर को उसी स्तर पे लाए जो भाजपा के नेता का स्तर है, लेकिन फिर भी ये बात सही है कि EelectionCommission को एक न्यूट्रल बॉडी की तरह ऑपरेट करना चाहिए, जो हमें नहीं नजर आता है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है और एक ही पंक्ति में मैं कहना चाहूँगा, शेम ऑन EelectionCommission. यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि चुनाव आयुक्तों के चुनाव में एक प्रधानमंत्री होंगे, एक नेता विपक्ष और एक खुद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। और इसीलिए भाजपा सरकार ने उसे पलट दिया था ताकि ऐसे हालात में उसका पक्षपात साफ तौर पर दिखाया जाए और दिखे, जो अपने आप में बहुत शर्मनाक है क्योंकि प्रधानमंत्री ने न जाने क्या क्या कहा है, मगर उस पर खामोशी बनी हुई है। Urmilesh जी, सबसे शॉकिंग, जैसे मैंने अभी अभी अपने दर्शकों को दिखाया किरोड़ीलाल मीना का ये ट्वीट, गौरव भाटिया का ये ट्वीट, ये लोग तो लगातार एक हिंसक घटना के बारे में बात कर रहे हैं, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उसे पेश कर रहे हैं, भड़का रहे हैं। प्रधानमंत्री भी जब वोट मांगते हैं तो फांसी जैसे शब्द का जिक्र करते हैं, मगर इस पर पूरी तरह से खामोशी है। क्लियरली अब तो जिसे कहते हैं ना, वो ढोंग भी नहीं करना है इनको कि भाई कम से कम भाजपा के किसी नेता को तो हम भेज दें, वो ढोंग भी नहीं अब कर रहे हैं ये लोग।
देखिए, आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि ये ढोंग भी नहीं कर रहे हैं, मतलब दिखावा भी नहीं कर रहे हैं कि भाई हम निर्वाचन आयोग हैं। ऐसा लगता है कि निर्वाचन आयोग भारत सरकार की एक कमेटी के रूप में कन्वर्ट हो गया है, एक ऐसी बॉडी होने के बजाय जो ऑब्जेक्टिवली इलेक्शन को कंडक्ट करता हो, कराता हो, संचालित करता हो। ये अपनी भूमिका वो खो चुका है, खो रहा है नहीं, खो चुका है। और ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति भारत के लिए ये है कि अभी हमारे देश में मीडिया भूमिका अपनी खो चुका है। I mean main stream media के बारे में मैं कह रहा हूं, अगर टीवी पुरम के बारे में कहूं तो सौ फीसदी खो चुका है। मेन स्ट्रीम मीडिया में प्रिंट को अगर मैं कहूं तो वो सेवेंटी परसेंट खो चुका है। केवल अंग्रेजी के कुछ अखबार हैं जो वाकई अखबार की तरह काम कर रहे हैं, हिंदी के अखबार सारे के सारे टीवी पुरम के बिल्कुल पर्यायवाची बन गए हैं।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में अगर जुडिशियरी से हमारी अपेक्षा होती है, निर्वाचन आयोग से अपेक्षा होती है, निर्वाचन आयोग भी बिल्कुल सरकारी एक संस्था बदल गया है, तो ये भारत के लोकतंत्र के लिए बहुत मुश्किलात है।
हम्म। हम्म।
केवल ये इलेक्शन के लिए नहीं, आगे के इलेक्शन के लिए, जनरेशंस जनरेशंस तक के लिए।
हम्म।
आप पूरी आप समाज की संरचना को देखिए कि आज स्थिति क्या है। लोग जो हैं लोग जो हैं ऐसा लगता है कि जो भाषा एडॉप्ट की जा रही है, जो उप, उपयोग में लाई जा रही है इलेक्शंस में, वो गली गली में बच्चे और नौजवान लोग बोलने लगे हैं।
हम्म।
हमारे जमाने में लोग ऐसी भाषा नहीं बोलते थे।
हम्म।
नेताओं की भाषा ने समाज को बदला है।
हम्म।
पहले फिल्मों की भाषा से समाज बदलता था, अब नेताओं की भाषा से, और नेताओं की जो भड़कीली भाषा है, तो अब इस तरह की जो भाषा है, मैं समझता हूं कि इस तरह की भाषा पूरे समाज में हिंसा को, उपद्रव को या एक तनाव को बढ़ाती है।
हम्म। ठीक है,
मैं समझता हूं गलत है ये।
यहां पर प्रज्ञा हम देख रहे हैं, प्रधानमंत्री ने अभी कुछ ही दिनों पहले डीप फेक की बात की थी और हमने देखा कि अशोक गहलोत के एक बयान को फर्जी ढंग से पेश किया गया।
जी।
वो अपना भाषण दे रहे हैं और BJP IT cell ने उसे एडिट किया और उसके भाषण में मोदी मोदी के नारे चलवा दिए।
जी।
और ये किसी और ने नहीं, ये किसी बग्गा बग्गा या किसी अमित मालवीय ने नहीं, ये हेमंत बिस्व शर्मा ने किया है।
जी।
और हमने हम आ, और ऊपर से अगर आप किसी को राष्ट्रीय शर्म बता रहे हैं, वो भी एक भाजपा के एक मुख्यमंत्री कह रहे हैं, मगर मजाल है आपको कुछ भी सुनाई दे चुनाव आयोग की तरफ से।
ये चुनाव आयोग का एक और चीज़ है कि जब हमने किसी से नोटिस भेजा है, हमने बोला कि आप जवाब दीजिए कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने क्यों कहा पनौती।
हम्म।
अब देखिए, अगर Rahul Gandhi या उनकी पार्टी की तरफ से जवाब जाता है कि हमने इसलिए कहा जी ये दस चीज़ें हैं जिसमें देश ठीक था और अब ठीक नहीं है, तो क्या इसका मतलब होगा कि हम मान जाएं कि पनौती नाम की कोई चीज़ होती है? भाई पनौती कुछ होता नहीं है, ये सुपरस्टिशन, अंधविश्वास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भी
यानी कि आप कह रही हैं कि अगर उन्होंने इस चीज का संज्ञान भी लिया तो वो भी अवैज्ञानिक, इरैशनल है।
जी। एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि कोई आदमी कोई चीज शुभ और अशुभ होती ही नहीं है। ये सिर्फ एक चुनाव के समय में इस तरह की चर्चाएं होती हैं, वो होनी चाहिए कि नहीं, कितना जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, इसी पे हम चर्चा कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। Urmilesh जी, मेरे को तो ये लगता है कि ये रुदाली बंद करनी चाहिए भाजपा को, और आपके पास पनौती जैसे शब्द पर आउटरीच करने का अधिकार नहीं है जब आप फांसी की बात करते हैं। देखिए, दो चीजें यहां पर, या तो आपकी भाषा बिल्कुल पाक साफ होती, मगर आप तमाम लिमिट्स को क्रॉस कर रहे हैं, आप हिंसा की वकालत कर रहे हैं, और दूसरी बात, जो डिसाइडिंग अथॉरिटी है वो तो आपके पक्ष में बोल रहा है ना, तो फिर आपको ये रुदाली करने का अधिकार नहीं है, भाजपा कोई अधिकार बिल्कुल नहीं है।
देखो अभिसार, मैं समझता हूं कि ये एक नागरिक के रूप में मैं स्वयं इस बात को लेकर चिंतित हूं कि भाई राजस्थान का चुनाव खासकर, मध्य प्रदेश का नहीं, उसको मैं नहीं कहूंगा, लेकिन राजस्थान का चुनाव इतना मुद्दा आधारित बनता जा रहा था हाल तक कि गहलोत सरकार की बहुत सारी पॉपुलर स्कीम्स जिन पर वाकई पांच साल में उन्होंने काम किया और उस पर चर्चा चल रही थी।
हम्म।
प्रदेश में जहां भी आप देखिए चर्चा ये थी कि ये वेलफेयर स्कीम्स लाया, ये उन्होंने काम किया, महिलाओं के लिए काम किया, यूथ के लिए काम किया। कुछ लोग ये भी कहते थे कि जितना करना चाहिए था उतना नहीं किया। फिर BJP कहती थी कि हम आएंगे तो ये करेंगे, हम इसको और बढ़ा देंगे। तो कुल मिलाकर कोई कह सकता है कि ये रेवड़ी बांटने को लेकर ये क्यों ऐसा हो रहा है, लेकिन मैं कहता हूं कि चुनाव के दौरान अगर जनता को कुछ ज़्यादा अगर आश्वासन दिया जा रहा है तो ये अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन all of sudden issue based जो इलेक्शन का जो माहौल था उसको इस तरह की शब्दावली के लाने से
नहीं तो इसका मतलब पांव पे कुल्हाड़ी तो Rahul Gandhi ने मारी ना, क्योंकि आप इस तरह की भाषा का इस्तेमाल नहीं करते हैं। मैं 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 वो कॉन्टेक्स्ट भी दर्शकों को बताना चाहता हूं। हम सब जानते हैं Rahul Gandhi एक भाषण दे रहे थे, उन्होंने वर्ल्ड कप का जिक्र किया, ऑडियंस से किसी ने पनौती चिल्लाया और उन्होंने उसे दोहराया। मगर मैं ये कहता हूं Rahul Gandhi को करने की क्या जरूरत थी? आपको, आप जानते हैं इस बात को बखूबी, आप मीडिया में कवरेज देखिए, मीडिया में कवरेज देखिए आज की तारीख में, तो मैं तो ये कहता हूं पांव पे कुल्हाड़ी मारी है Congress ने।
नहीं, मैं हो सकता है कि इस पनौती शब्द के इस्तेमाल से Congress को फ़ायदा हो भी जाए, हो भी जाए तो भी नहीं है नहीं है।
हम्म। हाँ क्योंकि Congress डिफेंसिव पर नहीं है इस पे।
उसके सारे प्रवक्ता इसको डिफेंड कर रहे हैं और बचाव लेकिन मेरा एक नागरिक के रूप में मेरा मानना है कि भारत के चुनाव में पिछले दस सालों में भारतीय जनता पार्टी ने भाषा का स्तर जो गिराया है समाज में एक तनाव, उपद्रव, हिंसा की जो भाषा है उसमें और इजाफा जो किया है, मुझे लगता है ये काम Congress को या किसी विपक्षी दल को नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल हाँ। हम्म। और सोच के सेहरन पैदा होती है यहाँ पर प्रज्ञा की देखिए जनवरी 22 जनवरी को श्री राम के मंदिर का उद्घाटन है। फिर उसके बाद हम लोकसभा चुनाव में प्रवेश करेंगे।
जी।
मीडिया में अपने किस्म का एक कवरेज होगा, अपने अंदाज में कवरेज होगा। आप अंदाजा लगा सकते हैं प्र, प्रधानमंत्री मथुरा पहुँच गए थे, वहाँ पर भी श्री कृष्ण जन्मभूमि की तरफ़ उनकी राजनीतिक निगाह थी।
बिल्कुल।
आप कल्पना कर सकते हैं कि लोकसभा चुनाव में किस तरह का कवरेज होने वाला है, क्योंकि धर्म तो ये लोग एक ही सूरत में देखते हैं।
जी, लेकिन ये हो रहा है इलेक्शन के संदर्भ में, इसलिए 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 इसको अलग नज़रिए से देखना चाहिए।
हम्म।
देखिए, ये Twitter पे था ट्रेंडिंग पनौती, मैच के दौरान ही हो गया था और जैसा आपने कहा भीड़ से आवाज आई और Rahul Gandhi ने रिपीट करी।
हम्म। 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 हाँ।
तो भाजपा किसको रोकना चाह रही है?
हम्म।
भाई Rahul Gandhi को रोकना चाह रही है या पूरे के पूरी जनता को रोकना चाह रही है?
जनता को नहीं तो जनता के बारे में तो मूर्खों का सरदार कहा प्रधानमंत्री ने।
तो अब उनकी आवाज उनको अच्छी नहीं लग रही है तो
यह मूर्खों का सरदार।
हम्म ठीक है, चलिए अब हम रुक करते हैं अपने दूसरे बड़े मुद्दे का, World Cup Final.
जाहिर सी बात है।
भारत को हार का सामना करना पड़ा, प्रधानमंत्री वहाँ मौजूद थे, मगर सबसे शॉकिंग बात यह रही कि जिस व्यक्ति की वजह से हमारी यात्रा शुरू हुई थी 1983 में, KapliDev, उन्हें आमंत्रित नहीं किया। उनसे पूछा भी गया कि आप क्यों नहीं गए, तो उन्होंने कहा मुझे, मैं नहीं जानता हूँ क्यों। मीडिया ने भी उसे नहीं उठाया अगले दिन। क्यों? क्योंकि KapliDev ने महिला पहलवानों के पक्ष में बयान दिया था। और ये बात यहाँ नहीं रुकती, प्रधानमंत्री कैमरे के साथ ड्रेसिंग रूम में घुस जाते हैं, खिलाड़ियों को पकड़ पकड़ के उनका जो सिर अपने कंधे पे रखते हैं। तो ये सब क्या हो रहा है, क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे प्रज्ञा से।
अभिसार, मैं मानती हूँ कि प्रधानमंत्री जब इसरो के साइंटिस्ट ने एक अचीवमेंट करी तो वहाँ पहुँच गए, और अब जब मैच हारे वो वहाँ थे तो वो वहाँ पहुँच गए। अब हर चीज़ में, हर फ्रेम में, हर वीडियो में प्रधानमंत्री को अपने आप को डालना ज़रूरी नहीं है, यही एक सीधी सीधी बात है। दूसरी इससे बहुत खास जुड़ी हुई बात है कि इस वर्ल्ड कप Cricket मैच में हमने देखा कि किस तरह से देश विभाजित है, टीमों को लेके, धर्म को लेके, हर चीज़ को लेके जो जितना विभाजन है, ये एक हेल्थी सोसाइटी का साइन नहीं है।
Urmilesh, क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँ।
देखिए, मुझे लगता है कि Cricket जो हमारे देश में बहुत सारे लोग कहते हैं कि रिलीजन की तरह है, हाँ, धर्म की तरह है, लेकिन मैं हमेशा मानता रहा हूँ कि Cricket हमारे यहाँ बाजार का एक अविभाज्य हिस्सा रहा है, वो कॉमर्स का एक हिस्सा रहा है, और वो politics का पूरी तरह ऐसा लगता है कि एक उपकरण बन गया है। और उस आप देखिए जितने Cricket Cricket एसोसिएशंस हैं स्टेट्स के, सबके ज़्यादातर को संचालित करने वाले बड़े-बड़े पॉलिटिशियन हैं। और आप देख रहे हैं बीसीसीआई उसके उसके कंट्रोल में कौन लोग हैं, उसको कौन लोग कंट्रोल कर रहे हैं। तो बड़ा ही ये एक दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि Cricket जैसे गेम को, जिसमें हमारे बच्चे से लेकर के जवान तक, बूढ़े तक सब इंटरेस्ट लेते हैं, उसको राजनीति का एक अखाड़ा बना दिया गया है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है, अभी अभी Urmilesh जी ने कहा कि उसे राजनीति का अखाड़ा बना दिया गया है। Cricket एक ऐसा खेल था जिसे देखते वक्त पूरा भारत एक होकर देखता था, भारत बटा हुआ नहीं होता था। मगर अब thanks to BJP उसको लेकर भी अब लोग बटे हुए दिखाई देते हैं। आप KapliDev को नहीं बुलाते हैं, उसको लेकर प्रतिक्रिया होती है। Twitter पर जैसे मैंने कहा ट्रेंड होता है पनौती, प्रधानमंत्री के लिए इस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल नहीं होता, मगर यह बतलाता है कि Cricket जैसे खेल को भी बांट दिया गया है राजनीति के वजह से। आ, मैं चिंतित हूं यहां पर प्रज्ञा, जो सुप्रिया श्रीनेत का उन्होंने ट्वीट किया है। उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि उनकी मुलाकात राजस्थान के एक BJP नेता से हुई और उस नेता ने कहा कि भाई अगर भाजपा, अगर भारत ये वर्ल्ड कप जीत जाता तो प्रधानमंत्री Narendra Modi टीम इंडिया का टी शर्ट पहनकर उनके पोस्टर लगाए जाते और यह भी हो सकता था कि हमारी जो टीम है उससे रोड शो करवाए जाते। अब जाहिर सी बात है इस बात की पुष्टि के कोई नहीं है कि भाई Congress ये बात कह रही है, मुख्य विपक्षी दल ये बात कह रही है, तो उसे गंभीरता से लेने की जरूरत है। मगर ये बतलाता है कि Cricket या फिल्में देखना, ये तमाम जो थे हमारे पैशंस थे जिससे हम कभी धर्म, पॉलिटिकल पार्टी को नहीं जोड़ते थे, मगर आप जानते हैं सिनेमा में भी जहर का प्रवेश हो चुका है, अब Cricket में भी आप वही कर रहे हैं।
कुछ तो ऐसे भी फ़िल्म स्टार हैं जो सरकार को बड़ा सपोर्ट करते हैं, लेकिन उनकी फ़िल्में चलती नहीं। <laughs> तो मतलब अब आप बताइए, आप Cricket को चला रहे हैं या Cricket आपको चला रहा है? ये कंफ्यूजन पैदा नहीं होना चाहिए। हालाँकि हमेशा से Cricket जैसा स्पोर्ट यूज़ किया गया है politics में, लेकिन ये कंफ्यूजन जो आ गया है ना, ये सही नहीं है।
हम्म।
आप Cricket की मदद नहीं कर रहे हैं, Cricket आपकी मदद कर रहा है।
हम्म हम्म
उसी तरह से जैसे आप देश की कितनी मदद कर रहे हैं ये लोग सवाल पूछ सकते हैं, लेकिन देश ने आपको बहुत कुछ दिया है, ये नेताओं को और जनता को भूलना नहीं चाहिए।
हम्म ठीक है। Urmilesh जी, कितनी छोटी सोच ये बतलाती है। अब क्या ये सरकार को या भाजपा को या बीसीसीआई को नहीं पता होगा कि आप नाइनटी किसने हमें आदत दिलाई जीत की? KapliDev ने ना। और हम ये ना भूलें, KapliDev कोई सामान्य खिलाड़ी नहीं थे।
KapliDev वो व्यक्ति था जो भारत का शायद पहला वनडे खिलाड़ी था। 175 रन जिम्बाब्वे के खिलाफ उनकी जो इनिंग्स थी, वो व्यक्ति एक एक महान क्रिकेटर तो था ही, इसके अलावा उस व्यक्ति के नेतृत्व में हमने अपना पहला वर्ल्ड कप जीता।
यस।
इनकी जिसे कहते हैं ना दबंगई देखो, इन्हें परवाह भी नहीं है कि हम नहीं बुलाएँगे, इसको लेकर आलोचना होगी। खुला खेल फर्रुखाबादी।
देखिए, असल में हमारे जो मौजूदा शासक हैं, ये इनके अंदर इतनी इंटॉलरेंस है, इतनी इंटॉलरेंस है कि जो काम पूरी दुनिया में, चाहे वो सिनेमाकार हों, चाहे वो कलाकार हों, चाहे वो खिलाड़ी हों, सब करते हैं। स्टार जो बड़े बड़े स्पोर्ट्समैन हैं दुनिया के, स्टार, I mean Maradona से लेकर अब तो नहीं है, दिवंगत हो गए, लेकिन अनेक दुनिया के खिलाड़ियों का मैं नाम ले सकता हूं जो अपने मुल्क में और पूरी दुनिया में जो घट रही घटनाएं होती हैं उन पर कमेंट करते हैं, अपना स्टैंड देते हैं और आमतौर पे वो ह्यूमैनिटेरियन पक्ष के साथ खड़े होते हैं, अपने केवल देश और एक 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 पार्टी के साथ नहीं, वो ह्यूमन वो ह्यूमनिज्म के साथ खड़े होते हैं।
हम्म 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 हम्म
खेल क्या है? खेल एक मानवीय गतिविधि है, एक महान मानवीय एक्सरसाइज है।
हम्म
उसके पक्ष में किसी खिलाड़ी का खड़ा होना बहुत बड़ी बात है। तो अगर KapliDev ने महिला पहलवानों का पक्ष लिया तो वो मानवता का पक्ष था, न्याय का पक्ष था।
हम्म हम्म
इस पर तो उनका स्वागत और अभिनंदन पूरे समाज को करना चाहिए। लेकिन सरकार है कि अगर आप तनिक भी उसके स्टैंड को से डिफर करते हैं तो आपको टॉलरेट नहीं करती। मैं एक समझता हूं कि ये पूरी दुनिया की जो बेहतरीन सरकारें डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट्स हैं, उनसे इंडिया के लोगों को सबक लेना चाहिए।
हम्म हम्म
सरकार सबक ले या ना ले, ले लेकिन हम अपने खिलाड़ियों को जो इस तरह, जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताऊं, किसान आंदोलन, किसान आंदोलन पर लिखने वाले पत्रकारों से पूछा गया कि आप क्यों लिखते हैं, लिखते थे, लेकिन आपको मैं बताऊं किसान आंदोलन के पक्ष में कई खिलाड़ियों ने बयान दिए, लेकिन उनको भी घेरा गया, उनको भी परेशान किया जा रहा है, मैंने सुना है।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है। हम्म एक तरफ उन्हें परेशान किया जा रहा है, मेरे ख्याल से दूसरी तरफ जैसे मैंने कहा ना, Cricket को भी बांट दिया इन्होंने।
जी।
अब SachinTendulkar हमारे नेशनल आइकन, आज जब मैं उन्हें देखता हूं तो कितना अफसोस होता है, वो व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी के प्रोपेगेंडा का हिस्सा हो गया है। यानी कि अगर रिहाना किसानों के समर्थन में कुछ कहे तो आप तुरंत सामने आते हैं, मगर दूसरी तरफ महिला पहलवानों के बारे में कुछ नहीं कहते। KapliDev जो कहते हैं उन्हें कीमत उन्हें चुकानी पड़ती है, और SachinTendulkar को क्या बना दिया इस राजनीति ने।
बिल्कुल छोटी छोटी घटनाओं पे भी वो अब कमेंट करने लगे हैं जो कि मतलब जो नेशनल स्टेज पे नहीं आनी चाहिए।
हम्म नहीं, कमेंट करने लगे हैं मगर वो भाजपा के पक्ष में प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ाते हुए।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और भारत रत्न है वो, खेल में भारत रत्न नहीं दिया जाता था, उनके लिए क्रिएट किया गया,
हाँ।
स्पेशल।
और वो Congress रिजीम में राज्यसभा में आए थे
हम्म
जी।
और आज भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आप लोग कह रहे हैं।
हम्म
जी जी जी। तो मतलब नेताओं को यही याद रखना चाहिए कि खेल जो है वो शायद उनका प्लेग्राउंड नहीं है, ये जनता के लिए एक चीज़ है, एंटरटेनमेंट के लिए है और एंजॉयमेंट के लिए है, लेकिन ये कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट दो पार्टीज़ के कंपटीशन का स्पोर्ट नहीं है, दो टीमों के कंपटीशन का स्पोर्ट है।
हम्म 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 हम्म
तो इसमें हम KapliDev के साथ हैं कि SachinTendulkar के साथ हैं कि टीम इंडिया फिर उसके साथ कौन है?
हम्म बिल्कुल।
यस
और मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ, क्योंकि देखिए ये जो पनौती शब्द जो है वो कहीं ना कहीं वर्ल्ड कप से जुड़ा हुआ था। सबसे बड़ी बात, जो लोग पनौती शब्द का इस्तेमाल प्रधानमंत्री के लिए करते हैं, मैं उन्हें याद दिलाना चाहूँगा कि भारत ने ओलंपिक्स में भी शानदार प्रदर्शन किया है, तो उनका जो लॉजिक है वो यहाँ अप्लाई नहीं करें, सीधी सी बात है। तो इस तरह की शब्दावली की कोई जगह सभ्य समाज में नहीं है, खेल में नहीं है, और राजनीति की तो जगह बिल्कुल भी खेल में नहीं है। अब हम तीसरे मुद्दे का रुख करते हैं। Ram Rahim, बलात्कारी Ram Rahim, हत्यारा Ram Rahim, आप जो भी कह सकते हैं, क्योंकि ये तमाम गुनाह जो हैं वो साबित हो चुके हैं। Ram Rahim को एक बार फिर parole दे दिया है भाजपा सरकार ने। Ram Rahim के लिंक्स राजस्थान के गंगानगर से हैं। आप सोच देखिए भाजपा की, जिससे पता चलता है कि महिला सम्मान वाला मुद्दा कितना बड़ा ढकोसला है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएँ Urmilesh जी।
देखिए, अपने देश में अनेक ऐसे छात्र हैं, युवा हैं, महिलाएँ हैं, एडवोकेट्स हैं, बड़े इंटेलेक्चुअल्स हैं, एकेडमिशियंस हैं, जो जेलों में बंद किए गए हैं सिर्फ मौजूदा सत्ता से असहमत होने के कारण। उन्होंने कुछ भी नहीं किया है, कोई गतिविधि उनकी ऐसी नहीं है जो जिसको कहा जा सके हिंसा, उग्रवाद या कुछ भी, सिर्फ असहमत होने के कारण जेलों में है और वो 30 महीने 31 महीने से जेल में है। उनको नहीं कोई राहत मिली, कभी कोई उनको राहत नहीं मिली। बाद में कुछ लोगों को जमानत जरूर मिली है और वो भी कोर्ट से मिली है, लेकिन इस आदमी को जो बलात्कारी है, जो एक पत्रकार का हत्यारा है, और इस आदमी को आठ बार आठ बार फरलो या parole दिया गया, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि शासन क्या राजनीति कर रहा है इस आदमी को छोड़कर।
प्रज्ञा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
मेरे हिसाब से तो Ram Rahim को जितनी ज़्यादा फरलो मिल रही है उतना ज़्यादा ऐसा दिखता है कि सिर्फ इलेक्शन पे ही देश चल रहा है। क्या इलेक्शन के अलावा भी कुछ ज़रूरी है जो इस देश में, देश के नेता, इसके ब्यूरोक्रेट, इसके जेलर जिसके बारे में सोच रहे हो?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि महिला सम्मान जैसा शब्द जो है वो कायदे से भाजपा की डिक्शनरी में नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम देख रहे हैं Ram Rahim को तो parole मिलता ही है। संसद के अंदर जब भी किसी मुद्दे पर चर्चा होती है तो इनका पहला स्पीकर कौन होता है? निशिकांत दुबे, जिसने एक सांसद और एक विधायक के बारे में नगर वधु शब्द का इस्तेमाल किया था। कुलदीप सिंह सेंगर एक अरसे तक भाजपा से नहीं निकाला गया। और यह ना भूले, BrijBhushanSharanSingh अब तक उसका बाल नहीं बांका हुआ है। इससे पता चलता है कि महिला सम्मान जैसा शब्द जो है वो भाजपा के लिए मजाक है। मगर मजाक तो है ही Urmilesh जी, मगर महिला सम्मान के नाम पर सबसे ज्यादा राजनीति अगर किसी ने किया है तो वो भाजपा ने किया है।
ये दुर्भाग्यपूर्ण है। मतलब इस देश की विडंबना यह है कि जो महिलाओं के मर्यादा, महिलाओं के सम्मान से कोसों दूर है, कोसों दूर है, जिसका कोई रिश्ता नहीं है, बल्कि महिला उत्पीड़न के एक तरह से उसके नेता ध्वजवाहक हैं। ध्वजवाहक मैं कह रहा हूं महिला उत्पीड़न के, और उनको न केवल सरकार उनका बचाव करती है, सरकार के टॉप लोग उनका बचाव करते हैं। आपने ब्रिजभूषण का नाम लिया, ब्रिजभूषण महाराज हो सकता है कि 2024 के चुनाव में एक नहीं दो दो निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ें। ये भी चर्चा उत्तर प्रदेश में है कि वो अयोध्या से भी लड़ना चाहते हैं और अपने दूसरे एक चुनाव क्षेत्र से लड़ना चाहते हैं, मुझे नहीं मालूम क्या होगा। तो अनेक ऐसे उदाहरण मैं दे सकता हूं अभिसार। और आश्चर्यजनक है कि लोग इसको कहते हैं कि हिंदू धर्म की पार्टी है, हिंदुत्व की पार्टी है। अरे भाई, क्या हिंदुत्व ऐसा होता है?
हम्म जी।
क्या हिंदू धर्म ऐसा ही है? तो आप इसका, इस धर्म का भी इसका मतलब आप उसका, उसका, उसका दर्जा नीचे कर रहे हैं, उसकी छवि का मर्दन कर रहे हैं, उसकी छवि गिरा रहे हैं।
हम्म ठीक है।
तो
धर्म धर्म की छवि ना सिर्फ़ नीचे जा रही है प्रज्ञा, बल्कि आप देखिए हमने कम से कम महिला मर्यादा, महिला सम्मान, महिला सुरक्षा एक ऐसा मुद्दा था जहाँ पर तमाम राजनीतिक दल सोच समझकर दखल देते थे।
जी।
हम कई ऐसे बयान नहीं दिया करते थे, मगर यहाँ देखिए हमने कठुआ वाला मामला देखा, एक आठ साल की मासूम का मंदिर के अंदर पहले दुष्कर्म और हत्या कर दी जाती है और उसके बलात्कारियों के पक्ष में भाजपा के दो नेता होते हैं, दो मंत्री होते हैं।
बिल्कुल।
और यहाँ पर नहीं, और और हमने वो भी देखा कि भाई हाथरस में रातों रात गुड़िया का शव जला दिया जाता है और पूरा जो प्रशासन है, पूरी जो सरकार है उस लड़ी, लड़की के चरित्र हनन की कोशिश करता है।
रैली निकलती है। अब Ram Rahim अपने वीडियो लॉन्च कर रहे हैं, मैंने जाके उनके चैनल को देखा, लाखों व्यूज मिल रहे हैं।
हम्म
वही नहीं, एक महीने पहले, पंद्रह दिन पहले, दो दिन पहले, मतलब उनके वीडियो वो लगातार निकाले जा रहे हैं, प्रवचन दे रहे हैं और इसकी उनको परमिशन है।
हम्म
उन्होंने कहा है कि भाई देखिए ऐसा है कि जहां मैं हूं वहां आइएगा नहीं, वीडियो से ही देखिएगा, हमारा सेलिब्रेशन आएगा महीने भर का। तो एक रेपिस्ट
नहीं, भाजपा के नेता आएँगे ना, कोई और आए ना आए, माथा टेकने भाजपा के नेता आएँगे वहाँ पर जो हर बार आते हैं।
जी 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 देखिए ऐसा है कि महिलाओं के खिलाफ जो भी क्राइम है उसका रेट तो बढ़ता ही जा रहा है, इसके बारे में कौन बात करेगा?
हम्म हम्म हम्म
आप मतलब Ram Rahim बोलते हैं, आप भगवान के पास कैसे पहुंचे, इसका वो प्रवचन दे रहे हैं। तो भैया कानून के पास रेपिस्ट कैसे जाएगा? वो तो छूट रहे हैं।
हम्म हम्म
ये तो बिल्कुल मतलब एक्सेप्टेबल नहीं है। इनकी जो महिला सुरक्षा की जो बातें हैं उनमें अब फ्रैंकली स्पीकिंग कोई तुक रहा ही नहीं है।
हम्म हम्म। बिल्कुल, कल्पना से भी विचित्र ऐसी चीज जिसकी आप और हम कल्पना नहीं कर सकते, मगर वो भाजपा के शासन में हो रही है। बहुत बहुत शुक्रिया Urmilesh जी और प्रज्ञा आपका। तो India Ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।